असलाम अलेकुम दोस्तो वेलकम तो आवर चैनल हाउटो आईटी टैक टूपीके जैसे के हम पहले वीडियो बना चुके हैं आउलाइन टीचर एक्रूट्मेंट सिस्टम के हवाले से प्री इंटर्व्यू के लिस्ट हमने इदर आपको प्रोसीजर बताया था कैसे प्री इंटर्व्यू की लिस्ट आप देख सकते हैं तो उस वीडियो से हटके इसमें जरा मुद्रिव तरीके से हम देखेंगे किस तरह हम टेटिटिव मेरलिस्ट या फाइनल मेरलिस्ट किसी भी डिस्टिक की पूरे पंजाब में देख सकेंगे तो इसमें जो जो जरूरी चीज है दो दो चीजे हमने स्लेक्ट करनी है वो है एक डिस्टिक्ट स्लेक्ट करनी है और दूसरी लिस्ट की टाइप कौन सी है वो हम स्लेक्ट करेंगे बाकी जो ऑप्शनल पार्ट है हम उनको स्लेक्ट नहीं करेंगे इसमें अब आपके सामने मैं इसको शुरू करता हूँ उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले ये नीचे जो रेड कलर का बटन नजर आ रहा है उसके सब्सक्राइब कर दे और साथ वाले बेल के आइकों को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको मिलती रहे तो उससे पहले हम किसी भी डिस्ट्रिक का देखना चाहते हैं फार एक्जमपल गुजरात का हम देखना जाते हैं यह हमने district select की गुजरात की और यह भी optional यह भी optional और यह भी हमने select नहीं करना उसके बाद हमने यहां से tentative select कर लिया tentative pre entry के बाद tentative पर क्लिक किया search द्वा दिया ना हमने authority select की search उसके बाद हमारे सामने ऐसी screen आ जागी जिसमे tentative merit list का option आ रहा होगा action में action में tentative merit list का option आ रहा होगा और गुजरात में AU के यह लिए authority आ जागी कि कौन सी authority है और साथ में हम क्या करेंगे किसी भी post को देखने के लिए इस पे simple click कर देंगे open merit में तीन seat आ रही है इसमें AU में और AU में यह चार आ रही है और ESC arts में 32 आ रही है और ESC science में 20 open merit पे हैं हम किसी पे click करते हैं चले इस पे click कर लेते हैं अब यह आ जागा attentive merit list recruitment of educators 2017 डिस्टिक गुजरात यह जब हम आखर पे जाएंगे तो हमें पता चलेगा के total कितने candidate हैं 88 candidate हैं और 20 seats हैं और यहां पे जो merit है clearly descending order में बनाया गया है जो top पर position आई है वो 73.84 पे merit रहा है उसके बाद 70.3 इस तरह डॉप होता जा रहा है और यह merit जा रहा है अगर हम इनको count करें तो 20 seats कैसे पूरी होंगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छेस, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा अंदादा लगा रहे हैं 14, 15, 16 जो ग्रीबन 63, 60 के क्रीब आके यह 20 seats जो हैं पूरी हो जाएंगी इसमें अलावा हम यह quota सेलेक्ट करके भी चेक कर सकते हैं उपन मेरिट पे हम चेक करते हैं कि उपन मेरिट पे कितनी हैं यहां पे क्लिक किया और यह सब्मिट कर भा दी उपन मेरिट पे आ गई यह जाएंगे पर नीचे जाएंगे ऐसे स्क्रोल करेंगे और एंड पर इसको स्क्रोल करेंगे तो साइड पर ये मेरिट का आ जाएगा 46 पर आखरी मेरिट है इसमें अफरी मेरिट पर आखरी कैंड़ेट और पहला कैंड़ेट जो है 73.84 पर है उसके लावा ये different option है हम इनको प्रिंट कर सकते हैं ये इस list को अगर प्रिंट करना हो back to search मेरिट कर सकते हैं back to search मेरिट अब हमने दोबारा किसी और district की देखनी है तो लहुर select कर लाते है district और list की type कौन सी है tentative है ये final आप कोई भी select कर सकते हैं जैसे ये list लग रही है अभी जो tentative लग रही है और किसी जगा पर final भी लग रही होंगी हम search पर दबा देंगे जैसे search पर दबाएंगे तो ये list आजाएंगी notification by district अब जो है ये seats आगई है जहां पर post नहीं थी उसने बता दिया action में no post है और जिसमें post थी वहां पर बता दिया tentative merit list इस पर click करेंगे एक post है सिर्फ female में और नीचे जाके हम इसको scroll down करके पता चला लेंगे कि पहला candidate कौन से merit पर है इसको scroll down किया right और जब टॉप पर जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कौन सा candidate इस post के लिए select हुआ है इसका merit रहा है 85.336 अमीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो मेरे बाने करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्लाहाफ़िज